नमस्कार, मैं advocate_naresh_kudal आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल Vidhan ka Gyan पर। दोस्तों, लगभग हर व्यक्ति अपने जीवन काल में अपनी सुविधानुसार इन्वेस्टमेंट शेयरों में, एफडीआर में, बैंक जमाओं के रूप में या और भी अन्य कई प्रकार से करता है। लेकिन कई बार होता ये है कि इन्वेस्टमेंट कराते समय वह नॉमिनेशन नहीं करवाता और नॉमिनेशन नहीं करवाए जाने की स्थिति में उसकी मृत्यु के बाद उसके उत्तराधिकारियों को वह राशि प्राप्त करने के लिए उत्तराधिकार प्रमाण पत्र की ज़रूरत पड़ जाती है। आज के वीडियो में हम उत्तराधिकार प्रमाण पत्र के बारे में ही बात करने वाले हैं कि उत्तराधिकार प्रमाण पत्र क्या होता है, इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है और उत्तराधिकार प्रमाण पत्र प्राप्त करने के लिए प्रक्रिया क्या होती है। इन्हीं तीन भागों में वीडियो को बांटा गया है। वीडियो को शुरू करें इसके पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए और साथ ही बेल आइकॉन को भी दबा दीजिए ताकि नए आने वाले किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलता रहे। सबसे पहले बात करते हैं कि उत्तराधिकार प्रमाण पत्र होता क्या है। तो किसी भी व्यक्ति की मृत्यु के बाद उसकी चल संपत्तियों को प्राप्त करने का अधिकारी बनाने वाला ऐसा प्रमाण पत्र जो किसी सक्षम अधिकारिता के न्यायालय द्वारा जारी किया गया हो, उत्तराधिकार प्रमाण पत्र कहलाता है। यह प्रमाण पत्र सक्षम न्यायालय के द्वारा मरने वाले व्यक्ति के किसी एक या अधिक वारिसों के पक्ष में जारी किया जाता है। उत्तराधिकार प्रमाण पत्र की आवश्यकता की बात करें तो जब भी किसी व्यक्ति की मृत्यु होती है तो उसकी अचल संपत्तियां तो उसकी वसीयत या उत्तराधिकार विधि के अनुसार उसके विधिक उत्तराधिकारियों में अपने आप न्यागत हो जाती हैं। लेकिन मृतक व्यक्ति की चल संपत्तियों यानी बैंक में रखी जमाओं, एफडीआर के रूप में रखे गए इन्वेस्टमेंट या कंपनीज के शेयर्स, डिबेंचर आदि की रकम प्राप्त करने के लिए उत्तराधिकारियों को क्लेम करना पड़ता है। यदि ऐसे इन्वेस्टमेंट्स में किसी को नॉमिनी नियुक्त किया हुआ है तो कोई समस्या नहीं आती, क्योंकि ऐसी वित्तीय कंपनियां या बैंकिंग संस्थाएं उस नॉमिनी व्यक्ति के पक्ष में भुगतान कर देती हैं। लेकिन यदि नॉमिनी नहीं है तो ऐसी दशा में सक्षम अधिकारिता से उत्तराधिकार प्रमाण पत्र लाने के लिए बैंक या वित्तीय संस्थाएं उत्तराधिकारियों को कहती हैं। कई बार जबकि मृतक व्यक्ति के विधिक प्रतिनिधियों में आपस में कोई विवाद नहीं है, ऐसी स्थिति में बैंकों के द्वारा अपने पास बैंक अकाउंट में रखे गए रुपए तो बिना किसी उत्तराधिकार प्रमाण पत्र के केवल अंडरटेकिंग लेकर ही दे दिए जाते हैं। लेकिन यदि मृतक के पास कोई शेयर्स, डिबेंचर्स या अन्य कोई स्टॉक हो तो उनका भुगतान प्राप्त करने के लिए किसी व्यक्ति को उत्तराधिकार प्रमाण पत्र प्राप्त करना ही पड़ता है। यहाँ पर ध्यान रहे कि उत्तराधिकार प्रमाण पत्र और तहसीलदार से प्राप्त वारिस प्रमाण पत्र या कुर्सीनामा में अंतर होता है। अब हम बात करेंगे सबसे महत्वपूर्ण भाग यानी कि उत्तराधिकार प्रमाण पत्र प्राप्त करने की प्रक्रिया के बारे में। मृतक व्यक्ति के विधिक प्रतिनिधियों में से एक या अधिक के द्वारा एक या अधिक व्यक्ति के पक्ष में उत्तराधिकार प्रमाण पत्र जारी करने के लिए प्रार्थना पत्र पेश किया जा सकता है। ऐसा प्रार्थना पत्र उस एरिया के जिला न्यायालय में पेश किया जाएगा जिस एरिया में मृतक सामान्यतया निवास करता था और जिस एरिया में मृतक की मृत्यु हुई है। ऐसे प्रार्थना पत्र में मरने वाले व्यक्ति के क्लास वन के सारे लीगल हेयर्स को पार्टी बनाया जाएगा और साथ ही सर्वसाधारण को भी पार्टी बनाया जाएगा। सर्वसाधारण की तामील के लिए अखबार में प्रकाशन करवाया जाना भी जरूरी होता है। इसके साथ ही उन सारी वित्तीय संस्थाओं यानी बैंक, बीमा कंपनी और वो कंपनियां जिनके शेयर्स मृतक के द्वारा धारित किए गए थे, उनको भी पक्षकार के रूप में शामिल करना पड़ता है। प्रार्थना पत्र के साथ एक लिस्ट भी तैयार करनी पड़ती है जिसमें मृतक की सारी चल संपत्तियों का विवरण पूरा पूरा दिया जाता है। ये लिस्ट दो प्रतियों में तैयार करके प्रार्थना पत्र के साथ पेश करनी पड़ती है। ये लिस्ट बहुत ही सावधानी से तैयार करनी चाहिए क्योंकि इसी लिस्ट के आधार पर कोर्ट उत्तराधिकार प्रमाण पत्र जारी करता है। यदि उत्तराधिकार प्रमाण पत्र की पूरी प्रक्रिया के बारे में बात करें तो इसकी प्रक्रिया सिविल दावे के समान ही होती है, लेकिन इसमें जो प्रतिवादीगण होते हैं यानी कि बैंकों और वित्तीय संस्थाओं को जो पार्टी बनाया जाता है उनका कोई हित निहित नहीं होता और उन पर डायरेक्टली कोई प्रभाव नहीं पड़ता, इसलिए उनके द्वारा ना तो कोई कंटेस्ट किया जाता है और ना ही अपनी तरफ से कोई एविडेंस पेश की जाती है। इसलिए उत्तराधिकार प्रमाण पत्र में कार्यवाही सिविल दावे की बजाय काफ़ी जल्दी समाप्त हो जाती है। जब कोर्ट के द्वारा प्रार्थी व्यक्ति को उत्तराधिकार प्रमाण पत्र प्राप्त करने का अधिकारी मान लिया जाता है तो लिस्ट में जिस मूल्य के चल संपत्तियों का विवरण दिया गया है उस मूल्य पर तीन परसेंट की स्टाम्प ड्यूटी पेश करनी पड़ती है और उन स्टाम्प ड्यूटी पर ही कोर्ट के द्वारा उत्तराधिकार प्रमाण पत्र जारी करके प्रार्थी को दे दिया जाता है। उत्तराधिकार प्रमाण पत्र प्राप्त करने के बाद ऐसे उत्तराधिकार प्रमाण पत्र का धारक व्यक्ति अलग-अलग संस्थाओं में जहां पर मृतक व्यक्ति के इन्वेस्टमेंट थे उस प्रमाण पत्र की कॉपी पेश करके उन चल संपत्तियों का भुगतान प्राप्त कर सकता है। इस तरह उत्तराधिकार प्रमाण पत्र को हमने बहुत ही आसान भाषा में समझा। इसी प्रकार की उपयोगी कानूनी जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में।